Hello everyone, welcome back to my channel Dual Cracker. हम आज सीरीज़ थ्री स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने चैप्टर नंबर वन की, जो हमारी लास्ट सीरीज़ होगी। इससे पहले हमने दो सीरीज़ कंप्लीट कर ली है, जिसमें हमने अपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ा है। आज जो पढ़ने जा रहे हैं उसमें है sexual, during the sexual reproduction कौन कौन सी इवेंट्स अकर होती है, मीन्स सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कब कंप्लीट होगा, कौन कौन सी स्टेजेस आएँगी। तो हमने जो लास्ट क्लासेस में पढ़ा था कि चाहे प्लांट्स हो या हॉर्मोन्स हो, सब किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, सब रिस्पॉन्सिबल है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। उनके अंदर जो हॉर्मोन्स होगा, प्लांट्स और एनिमल्स में हॉर्मोन्स ही रिस्पॉन्सिबल होगा फॉर द रिप्रोडक्शन। अब देखिए हॉर्मोन क्या और जो बाहर का एनवायरमेंटल फैक्टर है, क्लाइमेट है, वो सारे रिस्पॉन्सिबल होती है फॉर द रिप्रोडक्शन। अब इसकी जो तीन स्टेजेस आती हैं, इसमें तीन इवेंट्स आती हैं, वो पढ़ेंगे हम। आफ्टर अटेनमेंट ऑफ मैच्योरिटी, जैसे जैसे मैच्योर होगा तो organism होगा वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग की तरफ बढ़ना शुरू करेगा, एग्जिबिट करना शुरू करेगा जैसे ही वो मैच्योरिटी अटेन कर लेगा। उसके अंदर चेंजेस आएँगे, एनवायरमेंटल के साथ में हार्मोनल इफेक्ट होगा, तो धीरे धीरे जो रिप्रोडक्शन है वो स्टार्ट करना शुरू हो जाएगा। जैसे ही हार्मोन ने इंटरेक्शन करना शुरू कर दिया एनवायरनमेंट के साथ ही, तो वो रिप्रोडक्शन की तरफ चलना शुरू हो जाएगा। इस पैराग्राफ में ये कहना चाहता है। उसके बाद कौन कौन से इवेंट्स आ रही हैं जो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। कॉम्प्लेक्स का मतलब है इसमें टाइम लगता है, सडनली नहीं होती है। ये रेगुलर सीक्वेंस फॉलो करती है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो फ्यूजन होती है। फ्यूजन का मतलब होता है that is male and female gametes का जुड़ना, जिसको हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन भी बोल सकते हैं, और एक और टर्म इसके लिए यूज करते हैं हम, that is syngamy. We can also called fertilization as a syngamy, जिसमें male and female both gametes are fused. The उसके बाद में जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, फ्यूजन हो जाएगा, फिर क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा। जाइगोट बनने के बाद में क्या बनेगा, एम्ब्रियोजेनेसिस। एम्ब्रियोजेनेसिस किसको बोलते हैं, जैसे मेल और फीमेल दोनों गैमेट्स जुड़े, जुड़ने के बाद जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होगी उसको क्या बोला गया, जाइगोट। जब वो जाइगोट धीरे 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 ग्रो करना शुरू करेगा, डेवलप होना शुरू करेंगे, तो उसके ऑर्गन्स हैं, टिश्यूज हैं, सेल्स, टिश्यूज, ऑर्गन, ये सारे डेवलप होना शुरू हो जाएँगे। तो इस फेज को बोला जाएगा embryogenesis. For convenience these sequence events may be grouped into three distinct phase, और इस सीक्वेंस को थ्री फेजेस में डिवाइड किया गया है। First is our pre fertilization, second is fertilization and third is post fertilization. Pre fertilization events किसको बोला जाता है, इसमें वो सारे इवेंट्स इंक्लूड होती है जिस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेटोजेनेसिस एंड गैमेट ट्रांसफर, अब देखो जो भी रिप्रोडक्शन के तरह फ्यूजन ऑफ गैमेट्स है वो सारे टर्म्स इसके अंदर इंक्लूड है। अब आपसे क्वेश्चन आएगा कि बताओ गैमेटोजेनेसिस और गैमेट ट्रांसफर वो पोस्ट फर्टिलाइजेशन का एग्जाम्पल है, प्री फर्टिलाइजेशन का है या ओनली फर्टिलाइजेशन का। तो हमारा आंसर क्या होगा? गैमेटोजेनेसिस एंड गैमेट ट्रांसफर। अब हम गैमेटोजेनेसिस टर्म को समझेंगे। गैमेटोजेनेसिस का मतलब क्या होता है? देखिए गैमेटोजेनेसिस वो उसको बोलते हैं जब फ्यूजन ऑफ गैमेट्स, जब गैमेट्स जो हैं बनना शुरू होते हैं तो उसको गैमेटोजेनेसिस बोला जाता है। लेकिन जैसे ही फ्यूजन हो जाता है इन दोनों गैमेट्स का तो उसको फर्टिलाइजेशन बोला जाता है। लेकिन अभी हम दोनों का फ्यूजन नहीं करवा रहे, मेल में भी गैमेट्स फॉर्मेशन करा रहे हैं और फीमेल में भी गैमेट फॉर्मेशन करा रहे हैं। That is known as gametogenesis. In this process we will not fuse both gametes, male and female. This event will occur in only fertilization, not in pre-fertilization. Only formation of gametes are there. Now transfer of gamete, जब फॉर्मेशन हो जाएगी फीमेल गैमेट और मेल गैमेट की तो उन दोनों को, उन दोनों का ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगा। मीन्स वो मिलने के लिए, मीट करने के लिए, that is meeting के लिए वो जाएँगे। This process is known as fertilization, but during the gamete transfer no fertilization is occur. Already अब हम पैराग्राफ में पढ़ते हैं। गैमेटोजेनेसिस का मतलब होता है process of formation of two types of gametes. अभी जस्ट हमने पढ़ा मेल और फीमेल, इन दोनों गैमेट्स का बनना ही गैमेटोजेनेसिस कहलाएगा, इनका फ्यूजन नहीं होगा। ये हमें ध्यान रखना है। हमें क्वेश्चन में ये आ सकता है कि the process of, uh, fusion of gametes is known gametogenesis. No, this is not gametogenesis, only formation of gametes separately, male and female, not fusion. Gametes are haploid. Gametes क्या होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड को हम एन से डिनोट करते हैं। हैप्लॉइड सेल्स है। In some algae the two gametes are so similar. जो अब देखो एल्गी का केस है, ये ए वाला जो है एल्गी है, कुछ एल्गी में गैमेट्स जो है वो सिमिलर होते हैं, हम उसमें, अ, अ, कैटेगराइज नहीं कर पाते, डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि कौन सा फीमेल और कौन सा मेल है। That is known as isogametes और होमोगैमेट्स। इसका एग्जाम्पल क्या होगा? आइसोगैमेट्स को किसको बोला जाएगा? That is Cladophora. तो ये किसका, अ, किसकी फिगर है? ये है क्लैडोपोरा। क्वेश्चन आएगा, बताओ Cladophora, Fucus and Homo sapiens which is example of isogametes. तो हमारा आंसर क्या होगा? Cladophora is the example of isogametes. अब देखो बी वाली फिगर है, उसमें फोकस, ये भी एक एल्गा का ही है फ्यूकस। इसमें देखो ये वाला मेल और फीमेल दोनों क्या कर रखे हैं, डिफ्रेंशिएट कर रखे हैं, एक छोटा है और एक बड़ा है। तो ये क्या आइसो है? नहीं, आइसो का या होमो का मतलब होता है एक जैसा, नहीं। These are hetero, hetero means different, दोनों हमें पहचानने में अलग दिख रहे हैं, सामने से हम इनका फिजिकल स्ट्रक्चर, इनकी मॉर्फोलॉजी देख रहे हैं, तो these are different. Next is ये ह्यूमन का है। This is ovum and this is sperm. अब आप देखो ये स्पर्म है और ये ओवम है, both are different. This is female gamete and this is male gamete. तो this is also known as heterogametes. There are hence और कॉल्ड होमोगैमेट्स। अब देखो अभी मैंने बताया आइसोगैमेट्स को हम होमोगैमेट्स भी बोलते हैं, जो फिगर 1.5 ए में हमने पढ़ा, that is Cladophora. The majority of sexual reproducing organism the gamete produce of two morphological distance type, जिसमें दोनों मॉर्फोलॉजिकली, मॉर्फोलॉजिकली मतलब जो दिखने में दोनों क्या हो डिफरेंट हो, जैसे physical structure is different, this is known heterogametes. वो सारे organism जिसमें male gamete is called antherozoid. In such organism, इन जो ऑर्गेनिजम्स हैं इनमें मेल गैमेट्स को हम स्पर्म बोलते हैं या इसका दूसरा नाम होता है एंथ्रोजॉइड, और female gamete is known as egg और ovum. Sexuality in organisms, organism में जो सेक्सुअलिटी है वो किस तरह से होती है, तो fusion of gametes from two different individuals. अब देखो फ्यूजन होगा वो एक जैसों का फ्यूजन होगा गैमेट्स का, मेल मेल का या फीमेल फीमेल का होगा या डिफरेंट का होगा। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें बताता है fusion of gametes of two different individuals. हम मेल मेल का फ्यूजन नहीं करा सकते, फीमेल फीमेल का फ्यूजन नहीं करा सकते, we have to both opposite sex, that is male and female. But this is not always true, पर लेकिन ये ऑलवेज ट्रू नहीं होता है। Let we start. Of course citing an example in plants is easy, क्योंकि प्लांट्स के अंदर एक ही टाइप के यूनिसेक्सुअल भी प्रेजेंट होते हैं। प्लांट्स में हैव, कुछ प्लांट्स में both male and female both reproductive parts structure होता है, these are known as bisexual, उनको हम बाइसेक्सुअल बोलते हैं। और डिफरेंट प्लांट्स जिसमें यूनिसेक्सुअल करेक्टर भी होता है, मतलब एक ही टाइप के होते हैं गैमेट्स, मेल है या फीमेल दो। अब जो हमने बोला था कि क्या दोनों डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स होने चाहिए, लेकिन हमारे पास में एक्सेप्शन क्या है कि प्लांट्स के केस में यूनिसेक्सुअल भी हो सकता है और बाइसेक्सुअल भी हो सकता है। Fungi and plants terms as homothallic, इनको हम क्या बोलते हैं, होमोथैलिक या फिर monoecious, that are use to denote the bisexual condition. अब क्वेश्चन आता है होमोथैलिक आर बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल, मोनोसियस आर बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल, दिस इज बाइसेक्सुअल। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से। हेट्रोथैलिक और dioecious are the term use to describe unisexual. अब हमें देखो यहाँ से पता चला मोनो, मोनोसियस क्या होता है, बाइसेक्सुअल, और डायोसियस क्या होता है, यूनी। हमें ये ध्यान रखने ये वाली जो टर्म्स है ना, हेट्रोथैलिक और ये वाली। इन फ्लावरिंग प्लांट, जिस जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं जिसमें फ्लावर निकलते हैं, unisexual male flower, male flower को क्या बोलते हैं हम, स्टैमिनेट बोलते हैं, जिसमें स्टेमन्स होता है, जबकि फीमेल फ्लावर को क्या बोलते हैं, पिस्टिल बोलते हैं। हमें ध्यान रखना है, हमें जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसमें यूनिसेक्सुअल मेल फ्लावर का नेम स्टीमिनेट होता है और फीमेल का नाम पिस्टिल होता है। In some flowering plants both male and female flowers में भी प्रेजेंट, और कुछ ऐसे प्लांट्स भी होते हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों फ्लावर प्रेजेंट होते हैं।
On the same individual that is known as monoecious. उन प्लांट्स को मोनेसियस प्लांट्स बोला जाता है जिसमें दोनों ही मेल और फीमेल दोनों फ्लावर अपीयर होते हैं और जिसमें सिर्फ एक ही अपीयर होता है that is known as dioecious और सेपरेट इंडिविजुअल डाइसियस। ठीक है, जो सेम इंडिविजुअल होंगे that is known as female flowers may be present on the same individual that is monoecious और separate individual that is dioecious. Some example of monoecious plants are cucurbits और कोकोनट, जिसको कुकुरबिट्स एंड कोकोनट्स। कुकुरबिट का मतलब होता है कुकुम्बर, यहाँ पर कुकुरबिट का मतलब होता है cucumber. And of dioecious plants are papaya and date. अब देखो हमारा जो आंसर है वो क्या होगा, मोनेसियस। मोनेसियस का एग्जाम्पल क्या होगा, कुकुरबिट यानी कि कुकुम्बर और कोकोनट, ये किसका है, मोनेसियस का है। और डाइसियस प्लांट्स का क्या होता है, पपाया और डेट प्लांट। अभी हमें देखो ध्यान रखना है जिसमें दोनों कैरेक्टर्स होंगे बाइसेक्सुअल कंडीशन में कौन कौन सा है, मोनोसियस में कुकुरबिट्स और कोकोनट्स, और जो हमारा डायसियस है उसमें यूनिसेक्सुअल, एक ही सेक्सुअल प्रेजेंट होगा जिसमें that is papaya और date palm. Name the type of gametes that are formed in staminate and pistillate flower. उन गैमेट्स का नाम बताना है जो स्टेमिनेट और पिस्टिलेट में है। बट what about animals, उन एनिमल्स, आप एनिमल्स के बारे में क्या जानते हो? Are individual of all species इधर मेल और फीमेल यूनिसेक्सुअल, क्या वो यूनिसेक्सुअल होते हैं? और are there these species which possible both the reproductive organ, या दोनों ऑर्गन होता है, बाइसेक्सुअल होता है। You probably can make a list of several unisexual animal species. Earthworm है, यूनिसेक्सुअल में अर्थवोम आता है, स्पंज आता है, टेपवोम और लीच। टिपिकल एग्जाम्पल ऑफ बाइसेक्सुअल, ठीक है, ये किसके एग्जाम्पल है, that is bisexual that possess both male and female reproductive. These are known hermaphrodite, that is cockroach is an example of unisexual. अब हमसे जो है पूछा गया था कि आपको लिस्ट बनानी है यूनिसेक्सुअल वगैरह की, तो हमने देखा कि जो अर्थवोम है, स्पंज है, टेपवोम है, लीच है, वो सारे किसके एग्जाम्पल है, वो बाइसेक्सुअल एनिमल जिसमें दोनों सेक्स प्रेजेंट होते हैं। लेकिन हमारा जो कॉकरोच है, कॉकरोच is unisexual, cockroach. अब उसके बाद आते हैं सेल डिवीजन। अब जब गैमेट की फॉर्मेशन हो गई, गैमेट बन गए, तो उसके अंदर सेल डिवीजन कैसे होगी? हमें पता है कि जब कोई भी सेल बनता है, हर सेल में सेल की डिवीजन होती है। Gamete in in all heterogametic, अगर दोनों गैमेट्स अलग है, टू टाइप्स के हैं, मेल और फीमेल है, तो gametes are haploid through the parent plant body from which they arise may be either haploid और डिप्लॉयड। जो गैमेट्स, गैमेट्स हैं, हमने क्या पढ़ा था, गैमेट्स आर हैप्लॉयड, जिस पेरेंट बॉडी से वो अराइज हो रहे हैं, चाहे वो हैप्लॉयड हो या डिप्लॉयड हो। A haploid parent produce gametes by meiotic mitotic division. आपसे पूछा जाएगा कि हैप्लॉयड में माइटोटिक हो गया meiosis, that is known as mitotic division. अब इसमें बोला है कि गैमेट्स आर हैप्लॉयड, गैमेट्स जो है हैप्लॉयड होते हैं, चाहे वो पेरेंट्स आइदर हैप्लॉयड हो या डिप्लॉयड हो, तो gametes always haploid.
अब उसके बाद हम इसका फ्लो चार्ट पढ़ेंगे, जो क्लास इलेवेंथ में भी आप पढ़ चुके हो। Several organism belongs to Monera कुछ ऑर्गेनिज्म जो है, एक सेकेंड कुछ ऑर्गेनिज्म जो है मोनेरा से हैं प्रोटिस्टा से है, ठीक है अलग अलग ऑर्गेनिजम्स होते हैं अलग अलग किंगडम से, जो हम पहले क्लास इलेवेंथ में किंगडम्स पढ़ चुके हैं। एक सेकेंड हम्म। तो आप सब जो है मोनेरा वाला प्रोटिस्टा फंजाई एल्गी प्लांट ये सारा पढ़ चुके हो ना पहले भी। तो इसमें भी किंगडम के बेस पर ही हमें बताया गया है कि किस तरह से हैप्लॉयड और डिप्लॉयड होंगे। एक सेकेंड हम्म अब देखिए, ये आ गया हमारा पेज डिसअपियर हो गया था। Several organism belonging to Monera fungi algae bryophytes have haploid plant ये सारे किसके एग्ज़ाम्पल है? हैप्लॉयड के। But in organism belonging to pteridophytes gymnosperm angiosperm most of the animals including human beings parental body is diploid ठीक है, ये कौन सी बॉडी होगी? डिप्लॉयड होगी। लेकिन जो मोनेरा है फंजाई है अलगाई ब्रायोफाइट्स ये सारे किसके एग्ज़ाम्पल है? हेप्लॉयड के। तो यहाँ से हमारा क्वेश्चन अराइज होगा। हमसे पूछा जाएगा, बताओ जिम्नोस्पर्म्स हैप्लॉयड है डिप्लॉयड है? एंजियोस्पर्म बताओ ह्यूमन बीइंग बताओ फंजाई बताओ एल्गई बताओ ब्रायोफाइट्स बताओ। तो जब डिप्लॉयड organism होगा, उसके अंदर अब ये ऑब्वियस है कि मियोसिस रिडक्शन होगी ही होगी डिवीज़न होगी मियोसिस होगी ही होगी, क्योंकि उसको हैप्लॉइड गैमेट्स बनाने हैं। अगर दो गैमेट्स हैं, अगर वो हटेगा तो किसमें? एन एन में तो इसका मतलब कौन सी होगी? मियोसिस कंडीशन होगी। In diploid organism specially cell called meiocytes तो जो ये डिवीज़न होती है गैम इसकी गैमेट्स की हैप्लॉइड्स की हैप्लॉइड्स में कन्वर्ट होता है मियोसिस के अंदर रिडक्शन होगी तो this process is known as meiocytes gamete mother cell undergo meiosis आज क्या हो गया भाई इसमें? चल ही नहीं रहा ये। एक सेकेंड।
आज नेटवर्क भी शायद स्लो चल रहा है, हो ही नहीं पा रहा नेटवर्क भी। सोच रहे थे आज ही चैप्टर ख़त्म कर दे, पर ये नेटवर्क भी आज ही आ रहा जा रहा है कभी, क्योंकि अब हमारी इसके बाद में फर्टिलाइजेशन वाली इवेंट रह गई है और फर्टिलाइजेशन के बाद में हमारा पोस्ट फर्टिलाइजेशन रह गया है। तो मियोसाइट सबको समझ आएगा कि जो डिप्लॉयड जो है अंडर मियोसिस रिडक्शन जाएगा और हैप्लॉयड सेल्स बनाएगा, that is known as meiocytes. तो ये टर्म भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मियोसाइट्स वाली। Gametes at the end of meiosis. अब देखो जो बाइसेक्सुअल है उसमें अर्थवॉर्म दिया हुआ है, इसके अंदर दोनों सेक्स होते हैं। यूनिसेक्सुअल में कॉकरोच है, मोनेसिस प्लांट्स जो होते हैं that is कारा, डाइसिस प्लांट्स में हुआ है मर्चेंटिया। बाइसेक्सुअल फ्लावर कौन सा होता है? Sweet potato. यहाँ से हमारा क्वेश्चन जो है फिगर 1.6 से हमारे क्वेश्चन जो है फॉर्म होंगे। अब उसके बाद हमें बताया हुआ है क्रोमोसोम्स के नंबर। ह्यूमन बीइंग में हमें पता है कि पेयर में 23 होते हैं, अदरवाइज 46 होते हैं। हाउस फ्लाइज में 12 होते हैं। तो अब इनके डबल करके लिख देने हैं, यहाँ पे 21 है तो इसके डबल कर दो, तो इस तरह से हमें करना होगा। तो ये सारे भी हमें देखने हैं। डिप्लॉयड और हैप्लॉयड क्रोमोसोम्स होते हैं, उसके जो नंबर्स हैं ये इस टेबल को फिल करना है हमें। अब इसकी जो, अ, प्री फर्टिलाइजेशन में गैमेट ट्रांसफ़र होता है, हमने पढ़ा कि जो गैमेट ट्रांसफ़र है वो जो गैमेटोजेनेसिस है वो किस तरह हो रही है, ये हम पढ़ चुके हैं। अब इसमें गैमेट ट्रांसफ़र पढ़ने जा रहे हैं। जैसे ही फॉर्मेशन होगी मेल और फीमेल गैमेट्स की, तो वो फिजिकली क्या होंगे, दोनों एक दूसरे के पास आएँगे, उनको ट्रांसफ़र कराया जाएगा। किसके लिए? फर्टिलाइजेशन के लिए। लेकिन अभी हम फर्टिलाइजेशन नहीं करा रहे हैं, हम सिर्फ क्या करा रहे हैं, उनको मीट करने के लिए, मेटिंग के लिए लेके जा रहे हैं। मेल गैमेटिस जो है, अब देखो यहाँ से क्वेश्चन है, मेजोरिटी ज़्यादातर organisms में जो मेल गैमेट होता है वो मोटाइल करता है, मोटाइल मतलब मूव करता है, जाता है। फीमेल गैमेट जो है स्टेशनरी रहता है। Exceptions are a few fungi, कुछ एक्सेप्शंस है जैसे फंजाई है, एल्गी है, जिसमें both types of gametes are motile, जिसमें दोनों टाइप्स के गैमेट्स क्या होंगे, मोटाइल होंगे। There is a need for a medium through which, ठीक है। अब देखो एक्सेप्शन क्या है, फंजाई और एल्गी, ये याद रखना है, फंजाई और एल्गी इसमें दोनों गैमेट्स क्या होंगे, मोटाइल होंगे। There is a need of a medium through which the male gamete move. लेकिन देखो अब जो है मेल गैमेट को अगर हम मूव करा रहे हैं तो उसके लिए कौन सा मीडियम चाहिए। क्वेश्चन हमारा यहाँ से पूछा जाएगा कि मेजोरिटी में organism में मेल गैमेट जो है वो ट्रांसफर करता है, मूव कर सकता है, लेकिन एक्सेप्शन है फंजाई और एल्गाई में दोनों गैमेट्स मोटाइल होते हैं। हमसे क्वेश्चन में एक्सेप्शन भी पूछी जाएगी।
गैमेट्स को मूव कराने के लिए कुछ जो प्लांट्स है, एल्गी है, ब्रायोफाइट्स है, टेरिडोफाइट्स है, water is the medium through which, देखो इनके अंदर पानी जो है वो क्या होता है, मीडियम होता है गैमेट्स को ट्रांसफर कराने का। Large number of male gametes however fail to reach the female gametes. कुछ गैमेट्स जो हैं, जो मेल गैमेट्स है वो फीमेल गैमेट्स तक पहुँच, पहुँच नहीं पाते। वो क्यों? वो लॉस हो जाता है उनको और उनमें, अ, ट्रां-, क्यों हो जाता है? क्योंकि फिर वो फर्टिलाइज नहीं कर पाते। To compensate this loss of male gamete during transport the number of game, इसके लिए नंबर ऑफ मेल गैमेट्स क्या होते हैं, सेवरल थाउजेंड्स में जो है बनते हैं। अगर एक या दो ही मेल गैमेट बने तो वो पहुँच भी नहीं पाते, इसलिए सेवरल थाउजेंड्स में होते हैं जो हमारे मेल गैमेट्स होते हैं जिससे फीमेल गैमेट से मीटिंग कर सके। कुछ जो सीड प्लांट्स होते हैं, पोलन ग्रेन्स जो है उसमें कैरियर होते हैं, वो मेल गैमेट्स कहलाते हैं, और ओव्यूल जो है वो एग के पास जाते हैं मिलने के लिए। Pollen grains produce in anther, pollen grains कहाँ पर बनते हैं? वो एंथर में बनते हैं। ठीक है, pollen grains are produce in anthers. आज हम यहीं तक करते हैं, बार बार ये नेटवर्क इशू हो रहा है, फिर नेक्स्ट क्लास में हम, मुझे लग रहा है एक सीरीज और करनी पड़ेगी हमें, नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे।